छटम दिनक कथा, गंगा कथा, सगर महराज के दू इस्त्री चलखीन, बैदर्वी आ सैब्या, सैब्या से असमन जस नामक पुत्र भेलेन, बैदर्वी के संतान नहीं चलेन, ओ संतानक निमीत महादेवक तपस्या कोरो लगली हैं, सै बर्सक बाद एक टा लोथक जन्म भेलेन, इदेख बैदर्वी कानो लगली, महादेवक असमरन के लेन, महादेव ब्राह्मनेक रूप धारन को उता एलाह, आ, ओही लोथक साथ हजार खंड को प्रतेक को एक एक तुला में तेल दो जैप को रैख देलेन, थोरेक दीनक बाद सैठियो हजार लोथक खंड सैठ हजार सुन्दर आ बलवान पुत्रक रूप में प्रगट भोगेलेल, सगर महराज निन्नानवेटा असमेग यग पूरा कै सयम यग करवाक तैयारी में लागल छला है, किन्तु इंद्र नहीं चाहेद छला है, जे हुनकर यग पूर्ण हुया, कारण साइटा असमेग यग कोलेला पर ओ बैक्ति सत क्रतु इंद्र भो जायत अज, तैय ओ कोनों ने कोनों बिग्न उपस्थित को देत छलखीन, असमेधक घोरा छोरल गेल, जकर रखवार, राजा सगर के वेह सेठियो हजार पुत्र भेला है, इंद अपन छलवल सा घोरा लए भायगी गेला है, अगर सगर के सैठियो हजार पुत्र, इंद्र के खिहारल के इन, वो सब घोरा के तकवाकलेल पिर्थुई का कोरेत आगु बढ़हत गेला है, अंत में घोरा के कपिल मुनी के आस्रम में बानहल देखला है, कपिल मुनी तपस्य में लीन छला है, सगर के पूत्र सब हुनकई चोर बुज दौरल, मुनी के ध्यान भंग भो गेलैन, हुनकर कुरुध द्रिष्ट संग सैठियो हजार राजकुमार तत्छन जेर का भस्म भो गेला है, राजा के यग अपुर्ण रही गेलैन, सगर महराज सोकाकुल भो मड़ गेला है, राजकुमार सब अल्प मिर्थु छला है, हुनका सबक सदगतिक उपायक विचार करवाक लेल ग्यानी लोग सब सभा बैसोलाएन, सभा ऐनिसकर्ष पर पूँचल जे यदे गंगा बैकुंठ स पिर्थवी पर आवत, आ, हुनका सभक छोर क डुबा क पवित्र करत तक नहीं राजकुमार सबक सदगति प्राप्त भ ahora सकेथ छैन, अहिलेल हुनकार बैमात्रे भाय अस्मंजस तपस्या करत करत मिर्गिला है, हुनकार बेटा दिलीप सेहो लाख वर्स धेर तपस्या कयलाक उपरांत मिर्गिला है, दिलीपक बेटा अंसुमान सेहो तपस्या क करेत मुईला है तखन हुनकर बेटा भैगरत तपस्या कोड़ लगला है हुनकर तपस्या स विश्नु प्रसन्भ हुनका गंगा का बैकुंठ स मिर्थ लोक अनवाक अनमत दो देल खीन गंगा का एका एक पिर्थवी पर उतर गेला स पिर्थवी रसातल में धेस जैत थीन तैहे महादेव हिमालाय का उच चोटी पर चेर हुनका अपन मत पर उतर जटा में समेट लेला है हुनकर जटा स निकर गंगा हिमालाय प्रदेश का दह बैत बिदा भेली है जखन जहानु रिशी का आश्रम दहा लागल तो वो गंगा का पीव गला हुनकर जटा समस्या उपस्तित को दिलक ओ सहासी चला है ओ मुनी के सेवा में लाय गला है अंत में मुनी ऐ शर्त पर गंगा का छोड़ लें जे गंगा हुनकर बेटी कहा बैत तह़िया सों गंगा जहान भी कहाब लगली है ओ गंगा द्वार होःत हरी द्वार एली है भैगरत हुनका आगु आगु उमहर जिम्हर हुनकर पितर का छोड छलेन गंगा सौब का दहवईत डूबवईत भैगड़तक पाचु पाचु चौलत चौलत अंत में ओही महाविसाल खायद में खसली ही जक्रा सगर का सैठ हजार पूत्र अस्व मेघक घोरा तकवा में खुन्ने छला है तहीं आप वो सागर कहव अहितर है गंगा मिर्ट लोक में आव सगर का सैठ हजार बेटा का सदगती देलेन तथा भैगरथक परिश्रम का सफल बनो लेन श्री गवडी का जन्म सती का मिर्टू का बाद महादेव संसार सा बिरक्त भ़ कोनो निर्जन अस्थान में तपस्या में लीन भोगेला है हुनका संसारक कोनो सुध नहीं रही गेला है अही बीच में राक्षा सभक उपद्रव बहुत बढ़ गे ओही में तारका सुर परम प्राकर्मी भेल ओ तपस्या के बल पर ब्रह्मा के प्रसन को बर्दान मंगलक जे हम अमर रही ब्रह्मा कोहलें जे इसंभव एच जे जन्म ललक तकर मरन अनिवारी छे तखन ओ दोसर बर्दान मंगलक जे हमर मिर्त महादेवक औरस पुत्रक हाथे हुए ब्रह्मा तथास्तु कही देलें इबर्दान मंगवा में तारका सुरक इउद्देश चल जे महादेवक इस्त्री निसंतन मर गेल चल खीन आ महादेव संसार्च बिरक्त भो गेल चायत हुणकर दोसर बिवाहक कोनो संभावन नहीं चल तए दुआरे हुणकर पुत्रक हाथे तारका सुरक मरवाक कोनो प्रस्ण नहीं चल अर्थात को अमर रही जयत तारका सुर देवता सबक स्वर्ग सभगा दलक सभक राजा बैंगे यग जाप बंद को दलक मुनी सबक सत्ब लागल सुन्दरी इस्त्री सबक अपहरन कर लागल समस्त संसार में कोलाहल मच गेल ओकर उत्पात सं तंग आइब को देवता आरिसी गन सब ब्रह्मा को उता उपस्तित भेलाह ब्रह्मा हुनकर सभग बात सुन्द को कहलखीन जखन जखन संसार में देति दानब सब अईतरहक उपद्रव मच वलक अइच तखन तखन आदि सक्ति महा माया दुरगा अबतार ला उकड़ा सभग संगहार कैलन अइच अहां सब जाही महा संकट में छी ताही उधारक लेल हुनके अराधना करू वे सती का रूप में जन्म लो महादेव संग विवाह केने चली है वो पुनह गवडी का रूप में जन्म लेती है आ महादेव संग हुनकर विवाह है तैन हुनका जे बेटा है तैन सेहतार का सूर का बद करता है से सुन देवता और रिसी मुनी दुरगा का अराधना में लैग गिला है किछ दिन बाद हिमालाइक एक बेटी भलैन इत देख देवता सब हर्ष सफूलक बरसा के लैन ओ अत्यंत गोडी रहतीन तैम हुनकर नाम गोडी पर लैन काम दहन हिमालाई को उत एक दिन नारद मुनी एला हिमालाई हुनका गोडी का देखा का पुछलखी जे हिनकर विवा ककरा संग है तैन नारद मुनी, गोडी का हाथ देख कहल खिन जे हिनकर विवाह महादेवक संग हैताईन, से ओहिना नहीं हैताईन, महादेव एखन अहीं के सिखर पर तपस्या को रहल छायत, इ, नित दिन ओता जाक हुनकर सेवा करेत, तकहनो प्रसन भ हिनका संग विवाह कर थीन गोडी चेश्टगर भोगेली हिमाले हुनका नित दिन दूटा सकी कसंग महादेवक सेवा कर पठव लगल खिन देवतास महादेवक तपस्या भंकर गोडीक दिस हुनकर ध्यान आक्रिष्ट करेवाक लेल तपुबन में कामदेवक पठोलाईन कामदेवपन मित्र बसंत आ इस्त्री रती कसंग उत पहुच गिला है बसंतक महमास समस्त बन में गाच सव फुला गेल सुगंधित बन प्रांत गमय कुठल फूल सब पर भमरा मंडरय लागल गोडी सजधजक बसंती फूलक गहना पहिर सखी कसंग उही बोन में पूजा करवाक लेल पहुच गिली गोडी परम सुंद्री चली ताही पर उही दिनक साज सिंगार आ फूलक सजावट सहुनकर अंग-अंग सोंदर निखर गिलाईन गोडी महादेवक लग पहुच गिली की काम देव ठिका का अपन बान चलो लेन बान महादेव लग खोसल महादेव गोडी दी स्तक लेन गोडी महादेव का परनाम का पूजा के लेन आ कात हो ठार भोगिली गोडी का सुंदरता देख महादेव आकर्सित भोगिला है आजुक अहां के सोभा के बढ़नन के को सकेत एच इत्वा के महादेव गोडी का आचर दिस हाथ बरहो लेन की संकोच बस गोडी कनेक दूर हेंट महादेव दिस टक टकी लगा देलें महादेव के एकाएक ध्यान में एलेन यदि वह एना कामातूर भोजता तो आन लोक की करत ओ एमहर उमहर ताको लगला है तैं जारी में नुक्याल कामदेव के देखलेन उनका बड़तामस भोगिलेन क्रोध सा उनकर त्री नेत्र खुज गेलेन तुरत कामदेव जर का भस्म भोगिला है रती अपन स्वामी के भस्म होईत देख मुर्चित भोगिली होस भिला पर ओ करना बिलाप कर लगली देवता सब रती का दसा देख महादेव का उत गिला है आक हलकिन जे आई में कामदेवक कोनो दोस नहीं चलेन इह उनके सभग पर पंच चल जे महादेव कोना गोडी दिस आक क्रिष्ट भो हुनका सब विवाह करेत पूर तक ने तारका सूर स हुनका सभग उधार भोसकेत चल देव को महादेव कोहना रती के स्वामी के जीवाक उपाय को देथून देव महादेव कहलकिन काम देव मुईलाह नहीं मात्र हुनकर सरीर जरलेन एच हुन उनका एखन वो सरीर प्राप्त नहीं है तेन समुद्र में संबर नामक देथ एच रती ओता जाय एखन उकरे संग रहोत द्वापर में स्री कृष्णक बेटा प्रध्यूम भो जन मिलेता है जनेमते संबर हुनका उठा का अपन नगर लो जयत रती के उत्ते प्रध्यूमक रूप में काम देव भेठ थी जखन वो प्यग हैता है तकहन संबर के मैर ओकर धन संपत सहित रती के द्वार का लो जतीन आ रती सव विवाह का सुख विलास करता है इवात देवता सब के कही महादेव अंतर ध्यान भोगला है रती संबर का उते आस्रय लेवाक लेल विदा भेली आ काम देव से पुनर मिलनक परतिक्छा करो लगली